वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर Flipkart Big Billion Day Sale में इस साल आपने कोई भी चीज परचेज किया है तो order से लेके delivery तक आपका कैसा experience से comment करके जुरूर बताना इस साल Flipkart Big Billion Day Sale जैसा रहा उसमें एकदम total flop साबित हो गया उसके पीछे में आप लोगों को 5 करन बताऊंगा जिसके करन इस साल का जो Flipkart Big Billion Day Sale था वो कस्टमर के perspective से बहुत जादा बेकार रहा है हाला कि Flipkart ने बहुत जादा profit कमा लिया वो अलग बात है लेकिन अगर हम लोग एजे customer एजे buyer इस चीज को समझने की कोशिश करे तो इस साल Flipkart BBD Sale में बहुत बड़े-बड़े scam जो है वो हमें देखने को मेरा है मुझे Instagram पे साथी साथ YouTube comment section में भर-भर के comment आ रहा है बहुत लोगों के साथ different different scam हो रहा है आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को total 5 scam बताऊंगा जो कि इस साल Flipkart BBD Sale में open लिकिया गया है और जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है सबसे पहला number का scam जंदे लीप जब sales start हो जाता है तब देखा जाता है कि price जो है वो जैसा कहां जाता है बैसा ही रहता है इस साल भी ऐसा ही हुआ दूसरे साल में हमें देखने को मिलता था कि जो lowest price जाता था वो जो ले पाता था वो ले पाता था वो लोग हो सकता है 5-6 मिनिट के बाद जैसे ही server नॉर्मल हो जाता उसके बाद order कर लेता है लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ जैसे ही 5-6 मिनिट के बाद server थोड़ा सा सही हो गया उसके बाद हमें जो देखने को मिला product का price increase देखने को मिला दूसरे point के अगर हम लोग बात करें तो इस बार हमें non plus member के लिए कोई भी अच्छा sale देखने को नहीं मिला यहाँ पे flip card पे बहुत सारे लोग plus member है लेकिन ये भी flip card को सोचना चाहिए था कि बहुत सारे जो लोग है वो non plus member भी है हाला कि जो plus member का sale है non plus member का sale है दोनों जगा पे यहाँ पे BBD sale का जो banner है वो दिख रहा था प्राइज दिख रहा था लेकिन जो सारे लोग non plus member था उन लोगों को actual में lowest price मिला ही नहीं जादा तर यहाँ पे 5000 प्राइज बढ़ गया हर एक product का जब यहाँ पे non plus member का sale आया और सबसे जादा इस बार जो दिक्कत हुआ मैंने भी बहुत सारे product इस पार order किया है लेकिन general damage जब return की बारी आती थी तब return बहुत hassle-free हो जाता था लेकिन sale के समय पे जो भी मैंने purchase किया है उसको मैंने return डाल दिया return accept भी हो गया return लेने के लिए तो return में बहुत ज़्यादा इस बार जहमेला देखने को मिला अब यहाँ बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि इस बार जो था वो लोड बहुत ज़्यादा पढ़ गया बहुत सारे customer ने इस बार order किया flip card को सारी चीज पता था अगर आपका चदर 5 foot का होगा तब आपको पैर भी 5 foot ही फैलाना पड़ेगा अगर आपने sale रख दिया 100 कोडों लोगों के लिए तो आपको उस हिसाब से अपना system को भी सही करना पड़ेगा अपने courier service को भी सही करना पड़ेगा तब जाके ये sale justify हो नॉर्मल यहां पर मैं credit card से order किया था बो दो से या तीन दिन में ही delivered हो गया लेकिन exchange वाला phone अभी तक मेरा रुका हुआ है और ये वाला जो phone है बो मैं exchange करने वाला हूँ इस पार जो exchange वाला phone लगबग आज 8 दिन हो गया लेकिन अभी भी बो phone delivered नहीं हुआ है बहुत सारे ल प्रोडक्त में एक भी scratch नहीं था प्रोडक्त एकदम नया जैसा था फिर भी उन्हें जो product यहां पर flip card offer किया था बो product का price नहीं मिला उससे 1000-1500 रुपया हर किसी का यहां पर product का जो price था बो कम हो गया पांच नमबर पॉइंट जो मुझे जादा यहां पर फील कराया बहुत सारे लोग आप agree भी करोगे इस पॉइंट पे इस बार flip card ने बहुत सारे ने ने courier boy को introduce किया गया है general day में आप सारा साल भर जिस courier boy से service लेते हो product लेते हो वो नया service boy जब आपके area में आ जाता है तो दो दिक्कत होता है एक तो पहले उसको आपका address नहीं पता होता है अगर आपका पास एक product आने वाला है तो दिन में आपको 50 बार call करेगा अब जितना भी उसे समझने की कोशिस करो वो समझेगा नहीं कि आपका address कहां पे है और general day पे जब आप order करते हो तब जो courier boy आता है उसको आपके address के बारे में complete जानकरी होता है और वो आराम से आपका address पहु यहां पर आप customer care को call नहीं लगा पा रहे थे और हर बार यहां पर customer service से आपको text ही मिर रहा था मतलब आप एक board से ही चार्ट करो कोई human being नहीं था जिसके साथ आप बात करके अपने problem को sort out कर पाओ तो यहां पर मेरे साथ भी बहुत सारा ऐसा incident देखने को मिला जहां पर मैंने customer care को reach करने की कोसिस किया लेकिन मैं यहां पर फेल रहा है तो अगर customer care यहां पर इतना ज्यादा poor perform करेगा तो लोग अगर product खरी देगा तो वो कैसे बताएगा कि actual में उसके साथ क्या problem हुआ हर किसी के लिए यह possible नहीं है कि वो email लिग के या तो message लिग के अपने problem को बता पा जो कि इस बार completely disaster शावित हुआ बहुत सारे लोगों का order जो है वो process होने के बाद भी cancel हो गया है मतलब जैसे iPhone के अगर हम लोग बात करें बहुत lowest price पर मिला था बहुत सारे लोग order भी कर गया था last year की तरह इस बार भी बहुत सारे लोगों का order जो है इस बार भी cancel हो गया ऐसा भी मेरे पास बहुत सारा report है बागी आप लोग मुझे comment करके बताना कि इस बार sale में आपके साथ क्या problem हुआ बागी आप लोग इस वीडियो को share जरूर कर देना ताकि सब को पता चले कि इस बार flip card DVD sale कैसा रहा ताकि upcoming जो भी sale है उसमें हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे ज़ इसा होगा तो next year से flip card DVD sale ना आए तो ही बैतर है बागी आप लोगों का जो भी यहाँ पे मन में सुझाब है वो आप लोग comment करके बता देना चैनल में अगर आप लोग नए हो तो चैनल को subscribe आप लोग कर देना हम मिलेंगे आपसे next video में तब तक के लिए take care bye bye and thanks for watching